नमस्कार, आप देख रहे हैं yournewdirection YouTube channel. Video में पूरी जानकारी देंगे, उसके लिए आप पूरा वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपको हर एक अपडेट मिले। और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको जानकारी कैसे लगी। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और इस अपडेट के लिए आप वीडियो को अधिक से अधिक लाइक जरूर करिएगा। बात कर लेते हैं 12,460 शिक्षक भर्ती में court update और वार्ता अपडेट के बारे में। सबसे पहले हम आपको बता दें, यहाँ पर आप देखेंगे कि मोहित कुमार द्विवेदी जी कोर्ट गए हुए हैं और कोर्ट से प्राप्त जानकारी के अनुसार 18 जनवरी 2022 को जो कोर्ट में सुनवाई होनी थी वो नहीं होगी। क्यों नहीं होगी हम आगे आपके बताएंगे, लेकिन मोहित कुमार द्विवेदी की जगह पर एस सी ई आर टी में सौरभ वर्मा zero janpad की तरफ से अर्पित श्रीवास्तव के साथ मुलाकात के लिए एस सी ई आर टी में बघेल सर से पहुंचे हैं मुलाकात करने के लिए। वहां पर प्राप्त जानकारी के अनुसार उनके बाबू के माध्यम से जो वार्ता हुई है, बताया गया है कि वहां पर 4 लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, इस कारण से 5 बजे के आसपास वार्ता होगी। और यहाँ पर देखिए दोनों लोग फिर यहाँ पर, अ, अ, सरकार के शासन स्तर पर पहुँचे हैं और वहाँ पर अपर मुख्य सचिव व अन्य अधिकारियों से वार्ता करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी यूपीटीईटी को लेकर मीटिंग चल रही है, मीटिंग के बाद वहाँ पर वार्ता होगी और 5 बजे के बाद एस सी ई आर टी पर अधिकारियों से वार्ता होगी, क्योंकि अधिकारियों ने फ़ोन करके उन्हें बुलाया है। तो आज यहाँ से कुछ ना कुछ निर्णय देखने को मिलने वाला है, बड़ा अपडेट मिलने वाला है। हम आपको तुरंत अपडेट देंगे जैसे ही पता चलेगा कि क्या वार्ता से निर्णय निकला। लेकिन हम आपको बता दें कि सुनवाई क्यों नहीं होगी, क्योंकि डी को उपाध्याय सर जो हैं उनकी तबीयत बहुत ही ख़राब है। अपडेट ये प्राप्त हुई है कि उनको हार्ट अटैक हुआ है, जिस कारण से वो अस्वस्थ हैं और इस समय वो कोर्ट में नहीं बैठ रहे हैं। तो जब वो स्वस्थ हो जाएंगे, कोर्ट में बैठेंगे, तभी अब 12,460 शिक्षक भर्ती की सुनवाई होगी। तब तक सुनवाई होने की कोई भी संभावना नहीं है। हम आपको अभी थोड़ी देर बाद जैसे ही वार्ता की अपडेट मिलेगी वो हम आपको दे देंगे। court update आपको मिल चुकी है, अब कोई भी कॉज लिस्ट नहीं आएगी, यानी कि सुनवाई अभी फिलहाल नहीं होने वाली है। वार्ता की अपडेट हम आपको देंगे, तब तक आप इस वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए अगली अपडेट के लिए।